दोस्तों, अगर आप भी संजू सैमसन और जॉस बटलर की तूफानी पारी को देखकर खुश हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, बेंगलुरु के खिलाफ Rajasthan की जीत के बाद Rajasthan के खिलाड़ियों ने उड़ाया बेंगलुरु का मजाक। विराट कोहली की आलोचना करके पूरे क्रिकेट जगत में मचा दिया बवाल। जी हां दोस्तों, Rajasthan और बेंगलुरु के बीच खेले गए रोमांचक मैच में Rajasthan की टीम को छह विकेट से जीत मिली है, जिसके बाद Rajasthan के खिलाड़ियों ने बेंगलुरु का मजाक उड़ाया। इस बीच जॉस बटलर, संजू सैमसन से लेकर युजवेंद्र चहल, रविचंद्रन अश्विन ने विराट कोहली की आलोचना करने के साथ बेंगलुरु का मजाक उड़ाते हुए एक ऐसा बयान दिया जिसे सुनकर आपका भी दिल दहल उठेगा। तो आखिरकार Rajasthan की जीत के बाद Rajasthan के खिलाड़ियों ने बेंगलुरु का मजाक उड़ाते हुए क्या कहा, ये तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है संजू सैमसन और जॉस बटलर में कौन जीत के मुख्य हीरो हैं? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, बेंगलुरु और Rajasthan के बीच आज एक रोमांचक मैच खेला गया। इस दौरान Rajasthan ने अपने घरेलू मैदान पर टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करते हुए बेंगलुरु को युजवेंद्र चहल के दो विकेट के दम पर एक सौ तिरासी रन तीन विकेट के नुकसान पर रोक दिया था और इसका पीछा करते हुए कप्तान संजू के उनहत्तर तो वहीं जॉस बटलर के नाबाद सौ रनों के दम पर लक्ष्य को उन्नीस दशमलव एक ओवर में छक्के के साथ छह विकेट से जीत लिया और ऐसे में बेंगलुरु की टीम की तरफ से विराट कोहली की एक सौ तेरह रनों की पारी खराब हो गई। तो वहीं बेंगलुरु के खिलाफ Rajasthan की जीत के बाद Rajasthan के खिलाड़ियों ने बेंगलुरु का मजाक उड़ाया, जिसमें रविचंद्रन अश्विन ने बयान देते हुए कहा कि इस मैच में Rajasthan की टीम के जीत के बाद मैं काफी ज्यादा खुश हूं। हमारी टीम ने लगातार चार मैचों में जीत हासिल करते हुए सबसे ऊपर अपनी जगह पक्की की और ऐसे में बेंगलुरु की टीम को काफी ज्यादा शर्म आनी चाहिए, क्योंकि हमारी टीम तो सबसे अच्छा प्रदर्शन करने के साथ सबसे ऊपर है, लेकिन बेंगलुरु की टीम तो लगातार चार मैचों में हार का सामना करती हुई दिखाई दी और ऐसे में बेंगलुरु की टीम को अपने प्रदर्शन में सुधार करने की आवश्यकता है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि विराट कोहली ने अच्छी बल्लेबाजी की, लेकिन अगर विराट कोहली तेजी से बल्लेबाजी करते तो स्कोर बोर्ड कुछ और हो सकता था और बेंगलुरु की टीम की जीत भी जाती। तो वहीं युजवेंद्र चहल ने बयान देते हुए कहा कि इस मैच में Rajasthan की टीम की जीत को देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूं। बेंगलुरु की टीम को काफी ज्यादा शर्म करने की आवश्यकता है। बेंगलुरु की टीम की लगातार चौथी हार इस मैच में देखने को मिली और ऐसे में बेंगलुरु की टीम की रणनीति में ही काफी ज्यादा कमी मुझे दिखाई दे रही है, क्योंकि जब आपका कोई भी खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहा हो तो आपको उनको टीम से बाहर नहीं निकालना चाहिए, लेकिन बेंगलुरु की टीम ऐसा ही करती है और इस मैच में भी बेंगलुरु की टीम ने ऐसा ही किया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि विराट कोहली के अलावा कोई भी अच्छा बल्लेबाज नहीं कर पाया, साथ ही में गेंदबाजों ने भी अच्छा प्रदर्शन नहीं किया और यही हार का सबसे बड़ा कारण था। तो वहीं जॉस बटलर ने बयान देते हुए कहा कि इस मैच में Rajasthan की टीम को जीत मैं दिला चुका हूं, जिसके बाद मुझे काफी ज्यादा खुशी हो रही है, क्योंकि अपनी टीम को जीत दिलाने के बाद प्रत्येक खिलाड़ी काफी ज्यादा खुशी महसूस करता है और इसी तरीके की खुशी मैं आज महसूस कर रहा हूं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इस मैच में मैंने जो शतक लगाया उसको देखकर हर कोई खुश है, लेकिन जिस तरीके से आज विराट कोहली ने अच्छी बल्लेबाजी की, मुझे लगने लगा कि अगर आज मैं अच्छी बल्लेबाजी नहीं करूंगा तो शायद टीम को दिक्कत हो सकती है और मैं विराट कोहली की तरह अंत तक टीम के लिए अच्छा प्रदर्शन करने का काम किया, लेकिन कोहली से तेज बैटिंग की और यही जीत और हार का बड़ा कारण था। तो वहीं कप्तान संजू सैमसन ने कहा कि बेंगलुरु की टीम के खिलाफ मेरा प्रदर्शन करना काफी ज्यादा अच्छा लगा मुझे, क्योंकि अगर आज मैं इस मैच के अंदर अच्छी बल्लेबाजी नहीं करता तो मुझे काफी ज्यादा निराशा होती, क्योंकि अपनी टीम को जीत दिलाने के लिए कप्तान का अच्छा प्रदर्शन करना जरूरी होता है और जिस तरीके से आज मैंने अच्छा प्रदर्शन किया उसके बाद मैं काफी ज्यादा खुश हूँ। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इस मैच में हमारी टीम की तरफ से चहल की शानदार गेंदबाजी देखने को मिली, साथ ही में बटलर ने भी अच्छी बल्लेबाजी की और अगर हम सब एकजुट होकर अच्छा प्रदर्शन नहीं करते तो शायद बेंगलुरु की टीम के खिलाफ Rajasthan की टीम को जीत दर्ज करने का मौका नहीं मिलता। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में Rajasthan की टीम के जीत के असली हीरो कौन थे? कमेंट में जरूर बताइए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।